किसी ने तो लालच दिया होगा ना उद्धव को, उसके बाद किसी ने लालच दिया होगा शरद पवार जी को। बिना वो वो कैरेट एंड स्टिक जो होता है ना, बिना वो लालच दिए ना तो उद्धव टर्न करते और बिना वो लालच दिए ना तो शरद पवार टर्न करते।
ऐसा है कि मेरा अपना मानना है या मेरा जो पॉलिटिकल इंटेलिजेंस है या जो मैं लोगों से बात करके समझता हूँ, उसमें शरद पवार जी का और उद्धव जी का एक डील हुआ था चुनाव से पहले, और शरद पवार जी ने उद्धव जी को ये कहा था कि देखिए bjp अगर 130 सीटें वगैरह आ जाएगी तो आपकी ज़रूरत उनको नहीं रहेगी, तो आप ऐसा कीजिए कि हमारी सीटों पर जहां हम bjp के खिलाफ लड़ रहे हैं आप हमको मदद कीजिए, आपकी सीटों पर हम आपको मदद करेंगे, और इससे ये होगा कि आपका भी नंबर अच्छा आएगा, हमारा भी अच्छा आएगा, तो आपको एक आपका न्यूसेंस वैल्यू रहेगा। और उसी प्रकार से दोनों ने एक अंडरस्टैंडिंग कर ली। चुनाव में भी वो दिखी अंडरस्टैंडिंग हमको, उनको ये लग ही नहीं रहा था उस समय, उनको ये अंदेशा नहीं था कि नंबर ऐसा फंस सकता है, पर नंबर फंसा। नंबर फंसने के बाद वापिस उन्होंने वो ट्रैक चालू किया, लेकिन पवार जी के पार्टी में लोग ये चाहते थे कि भाई एक स्टेबल गवर्नमेंट बने, इसलिए पवार जी ने हमसे बातचीत की। लेकिन बाद में मैं ऐसा मानता हूं कि पवार जी को ये लगा कि अगर ये गवर्नमेंट बनती है तो एक कंपैरेटिवली एक स्ट्रांग चीफ मिनिस्टर रहेगा, उसके ऊपर पार्टी रहेगी, नड्डा जी है, अमित शाह है, उसके ऊपर मोदी जी है, तो अपना वजूद क्या है। और अगर ये कॉम्बिनेशन बन जाएगा तो किंग मेकर भी मैं हूं, सरकार भी मैं चलाऊंगा। ये हो सकता है, इट्स माय एजम्पशन. और इसके कारण
और क्या हुआ? वो हुआ? किंग मेकर थे वो?
हाँ तो हाँ बने तो जरूर, किंग मेकर भी वो हो और किंग ब्रेकर भी वही बने।
किंग ब्रेकर कैसे बने?
भाई ये लोग जो छोड़कर आए तो जिस प्रकार से उनकी सरकार चल रही थी, उनका तो कहना ही वो था कि एनसीपी हमको स्कोप ही नहीं देती है। और दूसरा उनका कहना ये था कि जिन मुद्दों पर बाला साहब ने पार्टी बनाई वो सारे मुद्दे डंप हो गए, उसके ऊपर तो हम बात नहीं कर पा रहे। तो एक कुंठा उनके मन में थी कि भाई हम लोग संकुचित हो रहे हैं, उसके चलते हमारे साथ आए वो लोग।